भारतीय बाजार में इलेक्ट्रिक वाहनों की मांग बढ़ रही है। इसके चलते कई वाहन निर्माता कंपनियाँ अपनी गाड़ियों को इलेक्ट्रिक सेगमेंट में लॉन्च कर रही हैं। इसके साथ मौजूदा आइस मॉडल्स को भी ईवी में अपडेट कर रही है। ऐसे में देश की सबसे बड़ी दोपहिया वाहन निर्माता कंपनी हीरो मोटोकॉर्प ने पुणे में अपने हीरो स्प्लेंडर प्रोटोटाइप का स्पॉट टेस्ट किया है। इस हीरो स्प्लेंडर प्रोटोटाइप मोटरसाइकिल में रेड अस्थायी नंबर प्लेट है और इसके इंजन सहित कई कल पुर्जों को छुपाया गया है। डॉट बता दें कि हीरो स्प्लेंडर भारतीय बाजार में सबसे लोकप्रिय बाइक में से एक है। हीरो मोटोकॉर्प कंपनी की लोकप्रियता में इस बाइक का बड़ा योगदान है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इस बाइक के इलेक्ट्रिक वर्जन की testing की गई है। जल्द इसे भारतीय बाजार में भी पेश किया जा सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक गोगोआ एक नाम की एक कंपनी है जो इलेक्ट्रिक कन्वर्जन किट बेचती है। इसी कंपनी ने हीरो स्प्लेंडर इलेक्ट्रिक वर्जन की testing की है। डॉट माना जा रहा है कि इस प्रोटोटाइप को गोगोआ एक द्वारा तैयार किया गया है, क्योंकि यह इलेक्ट्रिक कन्वर्सन किट डेवलप करने वाली लीडिंग कंपनी है। बता दें कि गोगोआ एक company Hero MotoCorp, Honda motorcycle और स्कूटर इंडिया को इलेक्ट्रिक कन्वर्जन किट बेचती है। डॉट रिपोर्ट के मुताबिक गोगोआ एक ने ही इसके तहत पुणे शहर में स्प्लेंडर बाइक का ट्रायल रन किया। बाइक के टेस्ट की तस्वीरों ने सोशल मीडिया पर सबका ध्यान खींचा है। हालाँकि ये बाइक कब आएगी और कितनी कीमत होगी, इसको लेकर कोई आधिकारिक जानकारी सामने नहीं आई है। डॉट testing के दौरान स्पॉट हुई बाइक को ध्यान से देखें तो इस इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल में जहाँ इंजन होता है उसकी जगह बैटरी दिखाई दे रही। हालाँकि ये एक प्रोटोटाइप मॉडल हो सकता है। डॉट मोटरसाइकिल को देखने पर लगता है कि यह हीरो स्प्लेंडर है। यहाँ तक कि इसके सीट कवर पर भी स्प्लेंडर लिखा हुआ है। वहीं हीरो स्प्लेंडर बाइक की बात करें तो यह देश में सबसे ज्यादा बिकने वाले दोपहिया मॉडलों में से एक है।